हेलो दोस्तों, मिष्टी फूड में आपका स्वागत है। नमस्कार। आज हमने बनाया है सैंडविच ना ढोकला, जिसको आप अपने घर के नाश्ते में और बच्चों के टिफिन में बना करके ट्राई कर सकते हैं। मेरा वीडियो आप पूरा देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए देखिए हमने कैसे बनाया सैंडविच ढोकला। इसके लिए हमने 100 ग्राम सूजी ली है और सूजी में हम डालेंगे तीन से चार चम्मच दही। दही अगर खट्टी हो तो आप दही को कम कर दीजिए। हमने तीन से चार चम्मच दही डाली है क्योंकि मेरी दही खट्टी नहीं थी। इसके बाद डालेंगे आधा चम्मच नमक, टेस्ट के अनुसार नमक आप डालिए। और इसमें हम आधा कटोरी पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी एक साथ मत डालिएगा। ऐसे डालने के बाद अच्छे से सूजी में मिक्स कर दीजिए, जिससे नमक और दही सब कुछ मिक्स हो जाए। और इसको 10 से 15 मिनट के लिए हम ढक देते हैं फूलने के लिए। फिर हमने ब्रेड लिया है। और ब्रेड को आपको गोल गोल काटना है। इस तरह से आपको छः से सात ब्रेड में आपका नाश्ता बन करके तैयार हो जाएगा। और ये देखिए इस तरह से ग्लास से हमने सारे ब्रेड को कट कर लिया है। कटोरी या ग्लास कोई भी धारदार होता है उसी से कट कीजिए। इस तरह से ब्रेड को हमने काट दिया, गोल गोल देखिए काट करके रख लिया है। और बाकी जो ब्रेड क्रम्स हैं, ब्रेड जो बचे हैं उसको ब्रेड क्रम्स में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर हमने स्टफिंग के लिए एक बड़ा टमाटर, एक प्याज और दो हरा मिर्चा कट किया है। और इसमें डालेंगे नमक, आधा चम्मच से भी कम नमक डालिए क्योंकि सूजी में भी नमक है। अच्छे से मिक्स करिए, इस तरह से हम मिक्स कर देंगे। और इधर सूजी भी हमारी फूल गई है। बनाने से पहले ही आपको इनो मिक्स करना है, पहले से मत मिक्स कीजिएगा। अगर इनो ना हो तो आप मीठा सोडा, खाने वाला सोडा आता है, उसको मिक्स कर सकते हैं। अच्छे से इनो को मिक्स करिए। अब मिक्स करने के बाद आप कटोरी हो आपके पास तो आप पहले से तैयार करके रखिए। इस तरह से देखिए हमने तीन कटोरी तैयार करके रखी है। इस तरह से हमने तैयार करके रखा है। उसमें हम डालेंगे सूजी का घोल जो बना के रखा है, एक एक कलछुल आप डाल दीजिए और नीचे ऑयल ज़रूर लगा दीजिएगा। उसके बाद देखिए हमने सूजी डाल दिया है और इसके बाद हम डालेंगे कटा हुआ ब्रेड जो गोल गोल काट के रखा है, तीनों कटोरी हमने डाल दी। और इसकी स्टफिंग हम डालते हैं। एक ज़्यादा की ज़्यादा ज़रूरत नहीं लगती है इसमें, बहुत ही कम में एक चम्मच आप इस तरह से प्याज टमाटर की स्टफिंग डालेंगे। फिर उसके ऊपर ब्रेड से कवर कर देंगे। इस तरह से देखिए हमने ब्रेड से कवर कर दिया है तीनों कटोरी में। हाँ, फिर हमने लगाया टमाटो सॉस। अगर आपको ना पसंद हो तो आप मत लगाइए, ऑप्शन में है, आप ना भी लगाइए। और हमारे यहाँ टेस्ट लोग पसंद करते हैं इसलिए हमने इसमें टमाटो सॉस लगाया है। और फिर इसके ऊपर से हमने सूजी का जो घोल तैयार किया है इसके ऊपर से कवर कर देंगे ब्रेड को। इस तरह से ब्रेड को हमने कवर कर दिया। इस तरह से आप सैंडविच ढोकला बना करके तैयार कर सकते हैं। और बच्चे रोटी पराठा खाना नहीं पसंद करते हैं, कुछ इस तरह से बना करके आप दें टिफ़िन में तो बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। और हमने पानी बॉयल करने के लिए रखा है, इसके हमने जाली रख दी है। और फिर जब पानी उबलने लगे तो आप अपने कटोरी को रख दीजिए जाली पर।
इस तरह से तीनों कटोरी को हमने जाली पर रख दी है, इसको हम ढक देंगे और सिर्फ़ पाँच से सात मिनट में आपका सैंडविच ढोकला बन करके तैयार हो जाएगा। और देखिए इस तरह से पकने लगा है और इस तरह से फूलने लगा है। और समझिए हमारा सैंडविच ढोकला पाँच से सात मिनट एक बार चाकू से आप चेक भी कर सकते हैं। अगर वो सटेगा नहीं तो समझिए आपका सैंडविच ढोकला बन करके तैयार है। और देखिए इस तरह से कितना अच्छा सा फूल गया है और बहुत ही हैवी और स्वादिष्ट नाश्ता है। आप ज़रूर बना के ट्राई कीजिए अपने घर में। और इसका ठंडा होने के बाद हम नीचे उतार लेते हैं। ठंडा हो गया, हमने सारी कटोरी नीचे उतार ली है। और गरम गरम आप मत निकालिएगा क्योंकि हाथ भी जल सकता है। अब देखिए ठंडा हो गया है चाकू से। नीचे हमने ऑयल लगा रखा था, इसे आसानी से देखिए छोड़ दिया और बाहर हमने निकाल लिया। इस तरह से तीनों कटोरी का नाश्ता हम बाहर निकाल लेते हैं और अभी थोड़ा गर्म है। और इस तरह से देखिए हमने तीनों कटोरी का निकाल के रख लिया है। इसको आप थोड़ा सा हम कट कर देंगे। इसको आपको देने में, किसी को नाश्ते को देने में आसानी रहेगी। बच्चों को बहुत ही पसंद आता है इस तरह का नाश्ता। और घर में आप सुबह शाम के अपने नाश्ते में बना कर ट्राई सकते कर सकते हैं और इस तरह से भी आप खा सकते हैं। अगर आपको फ्राई करना हो तो ये मेरे पास करी पत्ता इस वक्त नहीं था, हमने राई दाना इसमें डाला है या सरसों दाना आप डाल सकते हैं। दो चम्मच तेल में डालिए और इस तरह से उस अच्छे से पूरी तरह से आप उलट पलट करके लाल होने तक थोड़ा सेक लीजिए। इससे स्वाद भी बढ़ जाएगा और खाने में और भी अच्छा लगता है। इस तरह से देखिए हमने उलट पलट करके सेक लिया है और नाश्ता बिल्कुल बन करके तैयार है। आप इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। इस तरह से हमने देखिए सारे नाश्ते को प्लेट में निकाल करके रख लिया। और इसके बाद उसके ऊपर से आप टमाटो सॉस, चिली सॉस कुछ भी आप लगा करके जो आपको अच्छा लगे बना कर लगा करके इस नाश्ते का स्वाद बढ़ा सकते हैं। और इस तरह से नाश्ता हमारा बन करके तैयार है। आप भी बना के ट्राई कीजिए अपने घर के नाश्ते में, बच्चों के टिफ़िन में। और बहुत पेट भर का नाश्ता है, आप बना के ट्राई कर सकते हैं। मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर करिएगा। नमस्कार, अब मिलेंगे अगले वीडियो में।